नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप स्वागताब का अपनी यूटूब चैनल जी के एक्जाम में आज इस वीडियो में बात करने वाल है राजस्तान हाई कोड 2019 से मंदि जी हाम फ्रेंड्स आज हम हिंदी की एक नजी स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसमें हम टोप फोटी इसमें डिसकस करेंगे तो यह आपके एक्जाम की दस्टी बहुत इंपोर्टन होगी और आपके स्लेबस के अकोर्डिंग चलेंगे ठीक है फ्रेंट्स तो आज इस वीडियो हिंदी का मोडिल पर स्टार्ट कर रहे हैं प्रेक्टिस एट पर फस्ट है और यह आपकी एक्ज पर जादा समय नहीं लूँआ, स्टार्ट करता आज का वीडियो इस यूडियो में आपके लिए मोश्ट इंपोर्टेंट क्वर्टिंग क्यूस्टन है तो आई इसका एक नमबर क्यूस्टन है किस करभ मांक में सब्द सुद्ध है वो आपको ताना है चार ओप्सन आपके स इसका बिलकुल सही है, यानि यह सारे के सारे सब्दे सुध है, लेकिन और जितने भी सब्द है, वो क्या है, एस सुध है, ठीक है फ्रेंट्स, तो इसका बी ओप्शन राइट है, नेक्स्ट क्योशन, एसा कभी जो ततक्षान कभी तकर्ष के उसे कहते हैं, वेरी इंपोर्ट का पता चल सके, साथ साथ में comment box में लिखकर जरूर बताएं, चलिए next question करते हैं, किस करम में आकास का प्राइवाची नहीं है, बिल्कुल easy question, friends, बिल्कुल easy question है, आपको बताना है, प्रकार आकास का प्राइवाची नहीं है, वो बताना है, जो आकास का प्राइवाची है, वो बताने बहुत बार confused हो जाता है तो जल्दबाजी में question गलत कर देते तो आप सोच समझ कर इसका answer देना मतलब इसमें तीन option तो आकास के प्राइवाची है लेकिन एक option है आकास का प्राइवाची नहीं है वो आपको बताना है इसका आकास का प्राइवाची नहीं है लेकिन व्यों सुनने और देव यह क्या है आकास के प्राइवाची है तो इसका डी आप्शन इसका right रहेगा next question किस सब्द में करमधारिय समास है किस सब्द में करमधारिय समास है जल्दी से comment box में लिकर रता है और friends मैं आपका समास से अलग special एक video लेकर आऊँगा जिसमें आपको समास से किसी परकार confused नहीं रहेगे आप आसानी से पैचान सको कौन सा समास किस परकार है तो इस answer का जल्दी से बता है आप इसका answer होता है किस सब्द में करमधारिय समास है जल्दी से answer होता है friends का से answer है दूसरी तर B option इसका right रहेगा किस सब्द में करमधारिय समास है B option इसका right है next question किस करम में संधी का गलत प्रयोग हुआ है बिल्कुल इंपोर्टेंट बिल्कुल एजी क्यूशन जल्दी स्याफ़त हैं किस करम में संधी का गलत प्रयोग हुआ है तो फ्रेंट इसका से अंसर क्या रहेगा ए उप्षन इसमें गलत प्रयोग हुआ है मतलब इसमें आज स्री गलत हैं लेकिन बही पलस करते यह सही है नम पलस ते नमस ते और यजू पलस वेदी यजूर वेदी तीनों अप्शन से यह लेगे निया अप्शन इसका बिलकुल गलत है चलिए नेक्स्ट क्योशन 6 नमबर क्योशन किस कर्मांग का वाक्य सुद्ध है किस कर्मांग का वाक्य सुद्ध है जल्दी से आप बताएं चार उप्शन आपके सामने है तो इसका से एंसर क्या रहेगा मनिशा वीदू सी स्त्री है सी उप्शन इसका राइट है लेकिन और जितने उप्शन दे रहे हैं तीनों कि तीनों गलत है ठीक है फ्रेंट्स चलिए नेक्स्ट करते हैं किस कर्मान का वाक्य सुद्ध है चार उप्षन आपके सामने इसमें कौन ची लाइन है कौन सा उप्षन है जो सुद्ध है वो आप बताएं जल्दी से और फ्रेंट्स अगर किसी भी क्यूशन में कोई भ लेकर उसका नाम लिया जाएगा इसने इसका सही आंस्ट अवहाएं किस कर्मान का वाक्य सुद्ध है चार उप्षन आपके सामने कौन सा है वे जरूर आएंगे यह नंबर इसका बिल्कुल से लेकिन तीन और यह बिल्कुल गलत है नेक्स्ट क्योश्ट डंका बजना होड़ेगा सही करम बताईए आप कौन सा सही है तो इसका सही एंसर क्या होगा परतिष्ठित हो जाना सी ओप्षिन इसका बिल्कुल सही है और फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा बहुत भी अच्छा लगे तो इसे आप लाइक जुरूर कर देना क्यूंकि जब आप लाइक करते ह और हम आपके लिए सेलेक्टेड क्यूसन लेगा आते हैं चलिए नेक्स्ट क्यूसन लोग रामायन पढ़ते हैं में कौन सी करिया है जल्दी से कम इंबोक्स न लिख करता हैं लोग रामायन पढ़ते हैं कौन सी करिया है सक्क्रमक करिया है यह ओप्षिन इसका राइट रहे next question चाय में थोड़ा दूद मिलाओ किस सब्द में विशेशन है जल्दी से आप बताएं चार ओप्षन आपके सामने है किस सब्द में विशेशन है किस में थोड़ा में है c ओप्षन इसका right है next किस करम में प्रेणार थक किरिया है किस करम में प्रेणार तक किरिया है चार उप्षन आपके सामने जल्दी से आप बताएं किसमें रमा ने राधा से पत्तर लिखवाया एई उप्षन इसका राइट है next question चीडी मार में कौन सा समास है चीडी मार में कौन सा समास है जल्दी से कमेंट बॉक्षन लिख करता है चीडी मार में कौन सा है करम तत्त पुरूज है एई उप्षन इसका राइट रहेगा next question किस वाक्य में सारव नाम इक विशेशन है किस वाक्य में सारव नाम इक विशेशन है जल्दी से आप बताएं तीन बेव दोते हैं एई उप्षन इसका राइट रहेगा next question निमन में से अभिजाद सब्द का पराइव आची है ये पुछा कौन सा है तो कौन सा रहेगा फ्षन इसका कुलीन दो नमबर उप्षन इसका राइट रहेगा next question तथापी में कौन सी संदी है जल्दी से आप बताएं कमेंड बॉक्स में लिकर कौन सी है दिर्ग संदी है एई उप्षन इसका राइट रहेगा next question एक अनार सो बिमार लोकोक्ती का अर्थ है बहुत पर्चिजी तैफेरेंट ये लोकोक्ती जल्दी से बताएं एक अनार सो बिमार हम आम बासा में भी सुनते हैं ये तो जल्दी से बताएं चीज थोड़ी और चाने वाले अधीक डी ओप्षन इसका राइट रहेगा और फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगे लाइक करना और आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें तता सामने के बेल आइकन को जरूर दबाएं जिसे आगे हमारे जो भी इंपोर्टेंट वीडियो आए सबसे पहले आपको प्राफ्त आसके हैं और फ्रेंट्स मैं आपको बता दूँ को मैंने राजस्तान पूलिस के भी मैंने वीडियो लगा रखे हैं आपके हाई कोट के भी वीडियो आप भी वहाँ पे टेलेगुराम से जोईन करके देख सकते हैं ठीक है फ्रेंट्स नेक्स्ट क्यूशन निमलिक्त में से कौन सा सब्द सुद्ध है जल्दी से आप बताएं इसका सही अंसवर कहा रहेगा अभी से एक पूर्ण किरिया को कून 2022 करलाति है जल्दी से कमेंट बाक्स बीकलोष इंपर्टेंट किरिया करदाएं नेक्स किरिया थे निम्म लिख्त में से किस मौवरे का अर्थ है कार्यासमाप्ति में देर होना किस मौवरे का अर्थ है कार्यासमाप्ति में देर होना वो आपको बताना है जल्दी से कमेंड बॉक्स में लिकरता है चार उत्तना सामने हैं दिल्ली दूर होना दिल्ली दूरोना का मौरे का क्या रत रहा है कारिसमाप्ति में देरोना C option इसका right रहेगा next किस करम में वाक्य सुद्ध नहीं है ये पूछा इब किवार किस करम में वाक्य सुद्ध नहीं है जल्दी से आप comment box न लिकरता है तो कौन सा है बच्चे को चाकू से काट कर गाजर खिला होई ये गलत है ये सुद्ध नहीं है ए उप्षिन इसका राइट रहेगा next question किस करम में सुद्ध सब्ध है किस करम में सुद्ध सब्ध है जल्दी से comment बॉक्स में लिकरता है किस करम में है निहारी का डी ऑप्षिन इसका राइट रहेगा और खेंट साप हमारे चैनल से जुड़े रहेगा आपका स्लेबस आपके जल्द से जल्द आपको पूरा करवाय जाएगा जितने भी इंपोर्टेंट क्यूशन है सारे आपको कवर करवाय जाएगे इसमें चाहए एजी क्यूशन हो चाह तो युहार दिवारात्र एस वरी है बी ऑप्षिन इसका राइट रहेगा चैनल नेक्स्ट क्यूशन करते हैं कून सा सब्द पक्सी का प्रायवाची नहीं है यह कुछा पक्सी का प्रायवाची नहीं है यह आपको बताने तो आप जल्दी से कमेंट बोक्स में लिख गाइच्ट पक्सी का प्रायवाची नहीं लेकिन खग अंडर हो वह यह कि यह प्यातिनों पक्सी के प्रायवाची है तो इसका यह और रहेगा नेक्स्ट क्यूशन जाननी सब्द का प्रायवाची सब्द नहीं है चांदनी सब्द का प्रायवाची सब्द नहीं है ये पुछाए कौन सब्द नहीं है इसमें सुब्रा नहीं है डी ओप्सिनिस का राइट रहे है यानि ज्योतसना, कौमुदी और चंद्रिका ये तीनों चांदनी सब्द के प्राइवाची है लेकिन शुप रही है नहीं है तो डी ओप्सिनिस का राइट रहेगा तो फ्रेंट्स आपके जल्द बाजिमिन का एंस्वर गलत मत कर देना सूद समस्क्रिन का एंस्वर देना ठीक है नेक्स्ट पतंग सब्द का अर्थ गोतक सब्द नहीं है कौन सा नहीं है डी ओप्सिनिस का राइट रहेगा यह पतंग सब्द का गोतक सब्द नहीं है Next Question, nega. किस कर्मांक का सब्द सुद्ध है? कौन सा सब्ध सुद्ध है? वो आपको बतानाएं. जल्दी से आप बताएं, चार अप्जन आपके सामने है. मतलब इसके कवित्री है, कौन सा सब्द साहि है? चार अपके सामने है, कौन सा है? कवित्री. बी ओप्सिन इसका राइट रहेगा कौन सा सब्स कोनुसी के लाइं सुथ है तो कौन सी किस कर्मांक का वाक्य सुद्ध है जल्दी से आप बताएं किस कर्मांक का वाक्य सुद्ध है बोजन बनाने के विवस्था करो C option इसका right है friends आपको जितने भी क्यूशन आरे साथ साथ हमें comment box में लिकर जुरूर बताते चलना जिसे आपको एकनी तयारी का पता चल सके next question किस कर्म में आयूसमान का प्राइवाची नहीं है चार आपके सामने मतले इसमें एक option प्राइवाची है इसका आयूसमान का लेकिन एक नहीं है कौन सा नहीं है जल्ली से आप बताएं तो कौन सा पुत्र आयूसमान का प्राइवाची नहीं है किस कर्म में सही प्राइवाची नहीं है यह इसका सही नहीं लेकिन अलंकार आप बुर्षन बुर्षन गहना इस्ट का वांसनी है अभी प्रेत और अभी इस्ट और आडंबर का डॉंग लेकिन इसका बी ओप्षन जो है वो क्या है गलत है तो इसका बी ओप्षन इसका राइट रहेगा कौन सा कर्मांग उचित नहीं है यह आपका बताना है कौन सा कर्मांग उचित नहीं है जल्दी से आप बता ज़िए तो इसका सी ओप्षन इसका राइट रहेगा नेक्स्ट किस कर्मांग में एस सुद्ध वाक्य है जल्दी से बताएं उसे वहां नोकरी पा गई यह सुद्ध वाक्य है बिल्कुल इस सुद्ध है ए ओप्षन इसका राइट रहेगा next जिस करमांग में सुद्ध वाक्य है जल्दी सा बताएं आज में पराता काल वहां गया d उप्सिन इसका, बिलकुल सही है next question जिसे टाला नजास के उसे कहते हैं जिसे टाला नजास के उसे कहते हैं उसे क्या कहते हैं, friends,éta अप्रिहारे a option इसका रएगा जिसे टाल नयजासकिव से क्या कहते है एपरिहारी है एउप्षन इसका right है next question डोरे डालना का अर्थवत क्या है जल्दी आप comment box में लिकरता है क्या है प्रेम में पसाना एउप्षन इसका right है friends इस वीडियो में top 40 question discuss करेंगे तो आप जितने भी question आपको आयें सही हुएं वो आप हमें comment box में लिकर में जरूर बताएं next किस करम में समास का सही प्रयोग हुआ है बिल्कुल easy question friends, important question जल्दी से आपता है किस करम में समास का सही प्रयोग हुआ है कौन सा है कनकलता करमदार्य समास का नकलता करमदारिस मास बी ओप्षिनिस का बिल्कुल सही है नेक्स्ट है आज का लाष्ट क्यूस्ट फ्रेंट इसका इनसवर आप कमेंट बॉक्स ने लिकर जरूर बताना गरम डूद पीना लाब दाएक होता है में कौन सा विशेशन है क्योंसा विछयाशन है जैनल दोप लखटांज को दरसा को अपको पता होना होना जाएए तो इसमें कौन सा रहे कमेंट बॉक्स में लिकर जुरूर था ना अच्छा लगती आप लाइक जुरूर करना सब्सक्राइब करना बिल्कूल भी नहीं बूले कि हम जितने भी वीडियो लगाएंगे आपको मिलते रहेंगे हमने राजस्तान जीके का एक वीडियो लगा दिया है आपकी इंगलीज कलास भी हमने स्टार्ट कर दिया एक वीडियो उसका लगाती है और आज हमारा हिंदी का पहला मोडल पेपर है तो हम आपके सिलबिस के अकोर्डिंग चलने वाले हैं तो आपका जितना भी सिलेबस रहे को राजस्तान पूलिस की वीडियो चाहिए मैंने लगा रखे हैं पुस्त दकाले की बिने लगा रखे हैं तो आप वो देख सकते हैं और यह अपने राजस्तान हाई कोर्ट की भी स्टार्ट कर दिये हैं तो फ्रेंड्स फिर मिलें एक नई वीडियो के साथ तब तक के जै हिंद जै भारत